OVEL TEST मैच के पहले दिन जब इंग्लैंड ने सिर्फ एक विकेट पर सवा सौ से ज्यादा रन बना लिए थे तो लगा ये टेस्ट मैच तो पहले दिन से ही इंग्लैंड की झोली में चला गया है। फिर भारतीय गेंदबाजों ने मैच में वापसी की, करीब पचास रन के भीतर छह विकेट गिरा दिए और पहले दिन का खेल खत्म हुआ तो इंग्लैंड का स्कोर था एक सौ अट्ठानवे रन पर सात विकेट। भारतीय क्रिकेट फैंस को लगा कि जीत हार किसी को भी मिले, लेकिन एक बार फिर रोमांचक मैच देखने को मिलेगा। लेकिन भारतीय फैंस की उम्मीदों पर अगली सुबह पानी फिर गया। इंग्लैंड के पुछल्ले बल्लेबाजों ने टीम का स्कोर तीन सौ बत्तीस तक पहुंचा दिया, वो भी तब जबकि मैच की दूसरी सुबह जसप्रीत बुमराह ने आदिल रशीद के रूप में इंग्लैंड का एक विकेट जल्दी झटक लिया था। असली कहानी इसके बाद ही शुरू हुई थी। स्टुअर्ट ब्रॉड और जोस बटलर ने भारतीय गेंदबाजों के पसीने निकाल दिए। दोनों ने मिलकर स्कोर को तीन सौ के पार पहुंचा दिया और अंत में जब स्टुअर्ट ब्रॉड आउट हुए तो इंग्लैंड का स्कोर था तीन सौ बारह रन। इसके बाद भी आखिरी विकेट के लिए इंग्लैंड ने बीस रनों की साझेदारी की। जिस सीरीज में हार जीत का फैसला इकतीस रन से हुआ हो, इस सीरीज में एक एक रन की कीमत क्या होती है ये बताने की जरूरत विराट कोहली को नहीं है। बावजूद इसके वो रणनीति के मामले में शून्य दिखाई दिए। विराट कोहली ने ऐसे ऐसे फैसले लिए जो कोई भी कप्तान कभी टेस्ट मैच में तो नहीं ले सकता। मैच के दूसरे दिन विराट कोहली के तेज गेंदबाज थके हुए थे। सभी ने लगभग बराबर गेंदबाजी की। RAVINDRA JADEJA सीरीज का पहला मैच खेल रहे थे। पहले दिन के खेल में जडेजा को दो विकेट भी मिले, जिसमें किटोन जेनिंग्स और बेन स्टोक्स शामिल थे। दूसरे दिन जब कप्तान विराट कोहली ने जडेजा को बॉल दी तो अजीब सी फील्डिंग लगा दी। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि भारतीय टीम आखिरी बल्लेबाजों को आउट करने के लिए गेंदबाजी कर रही है। शुरुआत में तो RAVINDRA JADEJA सिर्फ एक स्लिप लेकर गेंदबाजी कर रहे थे और वो भी टेस्ट मैच में इंग्लैंड की धरती पर। इसके अलावा कोई भी क्लोजिंग फील्डर पुछल्ले बल्लेबाजों पर दबाव बनाने के लिए था ही नहीं। इसी वजह से बल्लेबाजों को मनमाफिक शॉट्स खेलने का मौका मिला, साथ ही उनमें क्रीज पर टिकने का आत्मविश्वास भी आ गया। विराट कोहली शायद OVEL TEST को I P L का मैच समझ रहे थे और इसीलिए रन बचाने की रणनीति पर काम कर रहे थे और विकेट निकालना विराट कोहली के दिमाग में बिल्कुल भी कहीं नहीं दिखा। आखिरकार ये दोनों विकेट भी RAVINDRA JADEJA ने ही लिए। स्टुअर्ट ब्रॉड का शानदार कैच के एल राहुल ने पकड़ा तो जोस बटलर ने अजिंक्य रहाणे को कैच थमा दिया। अगर इंग्लैंड के पुछल्ले बल्लेबाजों को क्लोजिंग फील्डर्स के दबाव में लेकर RAVINDRA JADEJA ने गेंदबाजी की होती तो निश्चित तौर पर उन्हें कामयाबी पहले ही मिल जाती। बात यहीं खत्म नहीं होती, तेज गेंदबाजों ने भी बाउंसर नहीं फेंकी, यॉर्कर बॉलें तो खूब डाली। गेंदबाजों को उनकी कमियां बताने के लिए बॉलिंग कोच बाउंड्री पर नजर ही नहीं आए।
आमतौर पर बॉलिंग कोच बाउंड्री लाइन पर गेंदबाजों से बातचीत करता रहता है, लेकिन भरत अरुण तो ड्रेसिंग रूम में आराम से मजे में बैठे हुए नजर आए। तो ये सब कुछ होता रहा और कप्तान विराट कोहली चुपचाप देखते रहे और कुछ भी नहीं किया। इस सीरीज में ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब इंग्लैंड के पुछल्ले बल्लेबाजों ने कीमती रन जोड़े हों। सैम करन को आप याद कीजिए, पहले टेस्ट मैच में और तीसरे टेस्ट मैच में उन्होंने ही इंग्लैंड को एक तरह से मैच में जिता दिया था। अब भारतीय टीम एक सौ चौहत्तर रन तो बना ही चुकी है, इंग्लैंड के पास अब भी एक सौ अट्ठावन रनों की बढ़त है। फिलहाल इस टेस्ट मैच में इंग्लैंड का पलड़ा पूरी तरह से भारी है। भारतीय तेज गेंदबाजों ने इस पूरी सीरीज में शानदार प्रदर्शन किया, लेकिन जिस जगह वो चूके वो है बल्लेबाजी। इस बात की उम्मीद कम ही लगती है कि बल्लेबाजी इस बार भी कमाल दिखा पाएगी। एक बार फिर चौथी पारी में टीम इंडिया को चार सौ से ज्यादा रन का लक्ष्य मिलना तय है और भारतीय टीम को एक बार फिर लड़खड़ाते हुए देखने के लिए आप तैयार रहिए, क्योंकि ज्यादा संभावना इसी बात की है। Flame media report.